हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल StudyUp Math पे। तो आज के पजल में हमें कोई नंबर नहीं ढूंढना, आज के पजल में हमें ढूंढना है Missing letter. तो यहाँ पे देखो ये जो पजल दिया है, यहाँ पे ये जो क्वेश्चन मार्क में जो letter बैठेगा उसको हमें ढूंढना है पैटर्न समझ के और अपना आंसर कमेंट भी करना है। तो चलो आज मैं आप लोगों को 30 सेकंड का टाइमर लगा देता हूँ, इसके अंदर आप जो पैटर्न हो ढूंढ के अपना आंसर कमेंट जरूर करना। टाइम्स अप। अगर आपको और टाइम चाहिए तो आप इस वीडियो के यहाँ पे पॉज भी कर सकते हैं। तो देखो ऐसे letter वाले पजल में सबसे पहले क्या होता है, पहले हमें इन letter का अल्फाबेटिकल ऑर्डर लिखना पड़ता है। जैसे बी का अल्फाबेटिकल ऑर्डर है टू, सी का अल्फाबेटिकल ऑर्डर है थ्री, ई का अल्फाबेटिकल ऑर्डर है फाइव, एफ का अल्फाबेटिकल ऑर्डर है सिक्स। उसी हिसाब से एफ का अल्फाबेटिकल हम यहाँ पे फिर से लिखेंगे सिक्स, आई का अल्फाबेटिकल ऑर्डर हम यहाँ पे लिखेंगे नाइन, ओ का अल्फाबेटिकल ऑर्डर है हम लोगों का फिफ्टीन। अब देखो थोड़ा सा अगर हम देखेंगे तो यहाँ से थ्री इंटू टू हो रहा है, three into two, three into two हो गया होता है सिक्स, यहाँ पे सिक्स है, सिक्स तो नहीं है, मतलब सिक्स वाले जो letter होता है, सिक्स वाला letter यानी कि एफ ओ लिखा हुआ है। सिमिलरली देखो यहाँ पे फिर से थ्री के साथ ये वाला थ्री मल्टीप्लाई हो रहा है नाइन, और यहाँ पे लिखा है आई, यानी कि नाइन नंबर पे आई होता है। उसी पैटर्न में यहाँ पे थ्री के साथ फाइव का मल्टीप्लाई होगा तो आएगा फिफ्टीन, जो यहाँ पे लिखा है यानी कि ओ लिखा है। तो उसी पैटर्न को अगर हम फॉलो करें तो यहाँ से थ्री के साथ सिक्स का मल्टीप्लाई होगा, सो थ्री इंटू सिक्स होता है हम लोगों का एटीन। सो एटीन नंबर पे कौन सा letter है, एटीन नंबर पे हम लोगों का आर है। So R is our missing number. तो समझ में आ गया कैसे किया हमने इस पजल को। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको एक लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे और भी वीडियोस पाने के लिए।